जमू कश्मीर के कुपवाडा में सुरक्षबलों ने धेर किये लशकर के तीन आतंकवादी 24 घंटों में 6 आतंकियों का हुआ सफाया जमू कश्मीर के कुपवाडा जिले में आज गुसपैट की कोशिश कर रहे तीन आतंकियों और सुरक्षबलों के बीच मुटभेड हुए जिसमें जवानों ने तीनों आतंकवादियों को धेर कर दिया IG कश्मीर विजे कुमार ने ये जानकारी देते हुए बताया है कि धेर किये गए तीनों आतंकवादी लशकरे तयेवा से जड़े हुए थे उन्होंने ये भी कहा है कि नातंकवादियों के पहचान की जा रही है आतंगवादियों के पास से हतियार और भारी मात्रा में गोला बारूत सहित आपत्ति जनक सामगरी बरामत की गई है महराश्र सरकार में मंत्री और शिवसेना नेता अनिल परब पर ईडी की बड़ी कारवाई साथ ठिकानों पर मारे छापे महराश्र सरकार में मंत्री और शिवसेना नेता अनिल परप पर E.D. ने आज बड़ी कारवाई की है E.D. ने परप के पूने और मुंबई में 60 ठिकानों पर छापे मारे की है शिवसेना नेता के खिलाफ करोडों के रिश्वत लेने का आरूप है जिसके चलते E.D. ने यह कारवाई की है E.D. ने उन पर मनी लॉंडरिंग का मामला भी दर्ज किया हुआ है जिसके तहट उनके 60 ठिकानों पर कारवाई चल रही है एजनसी का यह मानना है कि उन्हें यहाँ से कई एहम सबोत मिल सकते है टेरर फंडिंग मामले में यासीन मलिक को ही उम्रकैद की सजा घाटी में हुई हिंसा इंटरनेट हुआ बंद आतंकी फंडिंग के मामले में दोशी करार हुए जमू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के अलगावादी नेता यासीन मलिक को उम्रकैद की कल सजा सुनाई गई उम्रकैद के साथ ही उन पर दस लाग का जुर्माना भी लगाया गया है यासीन मलिक की सजा पर अदालत का फैसला आने के बाद श्रीनगर के कुछ से बुद्वार को बंद रहे और शेहर के मैसुमा इलाके में ज्यकेलिफ अद्यक्ष मलिक के समर्थ को एवं सुरक्षवलो के बीच जड़प हुई मैसुमा के मलिक के आवास के बाहर बड़ी संक्या में महिलाओ समेथ लोग जमा हो गए उन्होंने अलगावादी नीता के समर्थन में नारे बाजी की और इलाके में विरोध मार्च निकाला जम्मु कश्मीर के जोजीला दर्रे के पास गहरी खाई में गिरी वैन नौ यात्रियों की मौत एक घायल जम्मु कश्मीर में बीती रात एक बड़ा हाथसा हुआ है ले श्रीनगर रश्ट्रे राजमार्क पर जोजीला दर्रे में मंदर मोड के पास मंगलवार देर रात एक वाहन 400 मीटर गहरी खाई में जागिरा हाथसे में वाहन में सवार 9 लोगों के मारे जानी की सूचना है मरने वालों में पिता पुतर भी शामिल है ये वाहन कारगिल से सोन मर की तरफ आ रहा था इमरान खान के समर्थक और पुलिस के बीच हुई जड़प हालात हुए वे काबू इसलामबाद में उतरी सेना पाकिस्तान के पूर प्रधान मंतरी इमरान खान ने बुदवार को अपने सेकड़ों समर्थकों के साथ इसलामबाद की और मार्च किया इमरान खान का लॉंग मार्च इसलामबाद में प्रवेश कर चुका है इसलामबाद में इस मार्च के आने से पहले ही PTI के कई कारेकरताओं और पुलिस के भी जड़ब हुई जड़ब के बाद कई कारेकरताओं को गिरफतार भी कर लिया गया है और नौबत यह आ गई है कि इसलामबाद में सेना को उतारना पड़ा है इसी तरह की तमाम बड़ी खबरों से जड़े रहने के लिए बने रहिए पंजाबकेसरी.com के साथ